दोस्तों, कल देश का नंबर वन न्यूज़पेपर, देश का नंबर वन अखबार एक खबर छापता है, जिसके बाद सनसनीखेज जो है ये खबर बन जाती है। क्यों? क्योंकि इस खबर में छापा गया था कि कैसे जो है तमिलनाडु में बिहार के जो मजदूर हैं उसको बंद कमरों में लटका दिया जा रहा है। क्यों? क्योंकि वो हिंदी बोल रहे हैं, इसलिए तमिलनाडु में उनके साथ अत्याचार हो रहा है, उनको फांसी पर लटका दिया जा रहा है। इस तरीके की खबर जो है कल हमारे सामने आई। आप सभी ने देखा ये खबर जो है किस तरीके से सनसनीखेज बनकर चारों तरफ फैल गया। लेकिन क्या ये सच है? क्या ये वाकई जो ये खबर आपको बताई गई, दिखाई गई, वो उस खबर में कितनी सच्चाई थी, ये आपको बताने की किसी ने हिम्मत की नहीं की। कल जैसे ही दैनिक भास्कर की तरफ से ये खबर छापा गया, बताया गया कि बिहारियों के साथ तमिलनाडु के अंदर किस तरीके से जो है, जो वहशीपन है, जो दरिंदगी दिखाई जा रही है, वो इस खबर के माध्यम से बताया जाने लगा कि लोग वहाँ हिंदी बोल रहे हैं मजदूर, तो उनको पकड़ पकड़ कर कमरों के अंदर फांसी पर लटका दिया जा रहा है। एक दो लोग नहीं बल्कि पंद्रह पंद्रह हत्याएं कर दी गई है हिंदी बोलने पर। इस तरीके की खबरें बताई गई। इसके बाद क्या था, सबको रखे आगे एबीपी न्यूज, पंजाब केसरी, तमाम जो न्यूज चैनल है जो सच का झंडा लेकर चलते हैं, उन्होंने ऐसी ही खबरों को छापना शुरू कर दिया, बताना शुरू कर दिया कि कितना न्याय हो रहा है। और देखिए तेजस्वी यादव उसी सरकार, स्टालिन सरकार के साथ बर्थडे मना रहे हैं। बीजेपी के लोगों की तरफ से, प्रवक्ताओं की तरफ से ट्विटर पर ट्वीट किया गया, जानकारी दी गई, जबकि ये खबर दोस्तों सरासर फेक और फर्जी निकला है। अब किस बिना पर यह खबर दिखाई गई, किस बिना पर यह खबर चलाई गई, ये तो यही लोग बता सकते हैं। लेकिन फिलहाल तमिलनाडु पुलिस ने दैनिक भास्कर के, के ऊपर केस किया है। जी हाँ, दैनिक भास्कर के ऊपर फेक न्यूज फैलाने का आरोप लगाते हुए इनके एडिटर ऑफ चीफ के ऊपर, दैनिक भास्कर के ऊपर जो है एफआईआर करते हुए इस पूरे मामले का संज्ञान लिया है। इस खबर को दोस्तों पुनीत कुमार सिंह जो हैं वो ट्वीट करते हुए जानकारी दे रहे हैं और लिख रहे हैं कि बिहार के लोगों का तमिलनाडु में उत्पीड़न हुआ, ये फेक न्यूज। दैनिक भास्कर ने ये फैलाई थी खबर। अब दैनिक भास्कर के संपादक पर तमिलनाडु पुलिस ने एफआईआर दर्ज किया है। इस लाइन में एबीपी न्यूज, पंजाब केसरी जैसे भी लोग शामिल हैं। कल आपने देखा होगा इस खबर को खूब तेजी से वायरल किया गया था, क्योंकि ये खबर बीजेपी शासित राज्य का नहीं था बल्कि स्टालिन सरकार का था, और स्टालिन सरकार और बीजेपी और तमाम जो लोग हैं बीजेपी के, वो इससे किस कदर हमेशा उनकी खींचातानी नजर आती है, कैसे उनको ले है। लेकिन जब ये खबर आई तो बीजेपी के लोगों ने भी इसका खूब प्रचार किया और कहा कि देखिए बिहार में कैसे जो है सरकार मस्त है, वहाँ कैसे प्रवासियों के साथ अत्याचार हो रहा है, इसको लेकर झूठी जो खबरें फैलाई गई थी इस पर खूब निशाना साधा गया। जंगल राज का और ज़्यादा जो है उपाधि बिहार में बिहार सरकार को दे दिया गया नीतीश कुमार को। लेकिन नीतीश कुमार ने वहाँ की पुलिस से, वहाँ की सरकार से बात की तो उन्होंने कहा कि ऐसी कोई बात नहीं है, इस तरीके की कोई चीज़ें नहीं है। उन्होंने पूरा संज्ञान लिया, यहाँ से टीम भी गई है पूरी जांच पड़ताल करने के लिए।
लेकिन अब तक दोस्तों तमिलनाडु सरकार का, तमिलनाडु पुलिस का जो स्टेटमेंट आया है वो सीधे तौर पर यही कह रहा है कि यहाँ पर इस तरीके की कोई घटना, कोई वारदात नहीं हुई है जिसको लेकर खबर फैलाया गया, उस पर अब हम नकेल कस रहे हैं, उस पर अब हम जो है कार्रवाई कर रहे हैं। तो देखिए, ऐसे ही दोस्तों सनसनीखेज खबर और खुलासा जो है किया जाता है जिनका कोई सर पैर नहीं। आज ही सीजीआई का बयान आया था जिसमें वो कह रहे थे कि कैसे जो है सच को दबा दिया जाता है और झूठ को प्रचारित प्रसारित किया जाता है, झूठ को लोगों के सामने ठेल दिया जाता है, भले ही उसमें सच्चाई ना हो, लेकिन उस झूठ को कैसे प्रचार किया गया था ये आप अच्छी तरीके से देख लीजिए और समझने की कोशिश कीजिए कि हमारे देश में कैसे सोशल मीडिया का मिसयूज़ हो रहा है, कैसे सोशल मीडिया पर बड़े-बड़े चैनल जो पहले खबर की पुष्टि नहीं करते हैं, खबर उनके पास कितने सारे सोर्स होते हैं दोस्तों। आप सोचिए, इतना बड़ा ऑर्गेनाइजेशन जो खुद को लिखता है देश का नंबर वन अखबार, और साथ ही जो इतने बड़े-बड़े चैनल्स हैं वो इस खबर को चला रहे हैं और कह रहे हैं कि तमिलनाडु में कितना जघन्य अपराध हो रहा है, कैसे मजदूरों को, बिहारी मजदूरों को मारा जा रहा है, लेकिन सरकार अपने में ही मस्त है, प्रशासन जो है इस पर कोई कार्रवाई नहीं कर रहा है। लेकिन अब जो खबर आई है वो आँख खोल देने वाली है कि भाई ऐसा कौन सा फेक न्यूज़ आप फैला रहे हो, क्यों झूठी झूठी तस्वीरें लगाकर। हद तो तब हो गई दोस्तों जब ऑल्ट न्यूज़ के संस्थापक जुबैर ने एबीपी के झूठ का पर्दाफाश किया। इस खबर को लेकर तस्वीरें कहाँ की है और लगा कहाँ का बताकर छाप रहे हैं कि ये तमिलनाडु में हादसा हुआ है। देखिए, इस खबर को पहले मैं आपको दिखा दूं कि कैसे जो है जुबैर ने ट्वीट करते हुए लिखा कि ये देखिए, तमिलनाडु के बीजेपी लीडर्स जो हैं वो इस तरीके की खबरों को फैलाते हुए नजर आए। सबसे पहले मैं आपको दिखा दूं कि बीजेपी, बीजेपी बिहार और बीजेपी के तमाम जो लोग हैं वो इस खबर पर कैसे जो है आ, अपना ट्वीट पोस्ट करते हुए नजर आए। अब देखिए, बीजेपी बिहार की तरफ से इस खबर को लिखा गया कि जिस स्टालिन के राज्य में बिहारियों की हत्या हो रही है उनके साथ तेजस्वी जाकर जश्न मना रहे हैं। सोचिए कैसे कैसे लोगों को माइंड डाइवर्ट किया जाता है। बीजेपी के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से ये खबर ट्वीट की गई। आगे दिनेश देवेश कुमार जो हैं बीजेपी के ही नेता हैं, वो इस खबर को ट्वीट करते हुए लिखते हैं कि जिस स्टालिन के राज्य में बिहारियों बिहारियों की हत्या हो रही है उनके साथ जो है कैसे तेजस्वी यादव जो है बर्थडे मना रहे हैं और जश्न मना रहे हैं। आगे आलोक रंजन बीजेपी के ही नेता हैं, वो लिखते हैं कि असंवेदनशीलता की भी हद होती है, जिस स्टालिन के राज्य में बिहारियों की हत्या हो रही है उनके साथ तेजस्वी जो है जो जश्न मनाते हुए नजर आ रहे हैं। ऐसे तमाम नेताओं के, कृष्णानंद पासवान, इसकी इनके भी ट्वीट देख सकते हैं, वो भी इसी तरीके का जो एक ट्वीट यहाँ से हुआ है, बीजेपी बिहार सारा कॉपी पेस्ट है। कुमार शैलेंद्र जो बीजेपी के नेता हैं वो भी ट्वीट करते हुए लिखते हैं कि बिहारियों की हत्या हो रही है स्टालिन सरकार में और तेजस्वी उनके साथ जश्न मना रहे हैं। उपेंद्र प्रसाद लिखते हैं, तो उनकी जो तमाम जो ये आप फोटो देख रहे हैं, जो ग्रा इसका जो बना है थंबनेल, वो सब यही है कि बिहार, बिहारियों की लाशें बिछ रही है और जश्न मना रहे तेजस्वी यादव। आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं कि बिहारियों की स्टालिन सरकार में जो है हत्याएं हो रही है और तेजस्वी यादव जो है उनके साथ बर्थडे मना रहे हैं। तो देखिए कैसे फेक और फर्जी खबरों का जो ताना बाना है वो फैलाने की पूरी कोशिश होती है जद्दोजहद। और यहाँ पर खबर क्या निकला, फेक। अब खबर क्या बताया जा रहा है तमिलनाडु पुलिस की तरफ से, बिहार पुलिस की तरफ से जो बातचीत हुई है, स्टेटमेंट जो आया है वो ये है कि ये सब झूठ है, ऐसी कोई भी वारदात, ऐसी कोई भी घटना नहीं हुई है। तो आप सोचिए दोस्तों कि कैसे झूठे खबरें को प्रचारित किया जाता है, झूठी खबरों को दिखाया जाता है, झूठी खबरों को बताया जाता है कि यही सच है। तो आप सीजीआई जो इस तरीके की बातें कर रहे थे, जो टिप्पणियां कर रहे थे कि फेक न्यूज़ों को कैसे बढ़ा दिया जाता है आगे, वो ऐसे ही न्यूज़ होते हैं जिनको आगे बढ़ा दिया जाता है और फिर इनकी पुष्टि बिना किए, इनके पास इतनी सोर्स होने के बावजूद भी इनका पुष्टि करना ये नहीं जानते हैं। इन पर ज़रा सा भी ये नहीं देखते हैं कि हाँ इस पर पुष्टि करें, क्या सच है, क्या गलत है, क्या झूठ है, कुछ नहीं, बस छाप दिया, एक ने लिखा, बस बाकियों ने भी उनके साथ लिखना शुरू कर दिया। आगे देखिए, मोहम्मद जुबैर ट्वीट करते हुए लिखते हैं, एबीपी बिहार का जो खबर है उस तरफ से ट्वीट किया गया है और वो इस गलत खबर को लिखते हैं कि हेलो एबीपी बिहार, आपको किसने कहा कि तमिलनाडु में अब तक 10 से अधिक लोगों की हत्या हुई और ये दावा किसने किया? क्या आपने इस दावे की को वेरीफाई किया? और ये राजस्थान की घटना का स्क्रीनशॉट क्यों लगाया गया है आपके स्टोरी में? मतलब राजस्थान की घटना को तमिलनाडु के स्टोरी पर फोटो बनाकर चिपका दिया जा रहा है। तो ये सब हो रहा है दोस्तों। तो आपको देखिए कि इन तमाम चीज़ों में कितनी सच्चाई है। अब आपको कुछ खबर दिखा दूं तमिलनाडु को लेकर कि कैसे जो है झूठ फैलाया गया था। न्यूज़ 18 की तरफ से इस खबर को लिखा गया है कि बिहारियों के साथ हिंसा, तमिलनाडु पुलिस के बाद अब बिहार पुलिस ने बताया पूरा सच। अब भी ये जो है पूरी तरीके से हेडलाइन में खबर खोल नहीं रहे हैं, लोगों को डरा दिया है कि देखिए बिहारियों के साथ कैसे तमिलनाडु के अंदर हादसा हो रहा है, कैसे उनको मौत के घाट उतारा जा रहा है। लेकिन यहाँ पर भी ये क्यूरियोसिटी पैदा करने के लिए लिख रहे हैं कि तमिलनाडु पुलिस के बाद अब बिहार पुलिस ने बताया पूरा सच। अरे आप बताइए ना कि क्या सच बताया, यही बताया ना कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है, ये सब भ्रमित खबर है, झूठी है, अफवाह है। तमिलनाडु में बिहारियों के साथ हो रही हिंसा को लेकर बिहार पुलिस ने अपना पक्ष रखा और कहा कि तमिलनाडु और बिहार पुलिस मुख्यालय ने बिहारियों के मारे जाने की खबर को पूरी तरीके से खंडित किया है, अफवाह बताया है। अब इसी हम अब देखिए अमर उजाला ने भी लिखा कि तमिलनाडु के मुख्यमंत्री ने कि बिहार के सीएम से बात, उत्तर भारत के मजदूरों पर हमलों की बात हुई और उन्होंने इस पूरे बात को नकारा और कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा है जो खबर बताई जा रही है।
अब इसी खबर को देखिए किस तरीके से जो है दैनिक भास्कर छापता हुआ लिखता है कि तमिलनाडु मसले पर पुलिस मुख्यालय ने फिर दोहराई अपनी बात, बिहारियों के साथ मारपीट की बात गलत, दोनों राज्यों के एडीजी लॉ एंड ऑर्डर ने इस पूरे मामले पर चर्चा की है। तो देखिए जहां पर झूठ था वो झूठ सामने आ चुका है, लेकिन फिलहाल इनके झूठ से बचने की ज़रूरत है। और सबसे पहले तो इन खबरों को जो ये लोग बताते हैं और उसके बाद जो शेयर करना शुरू कर दिया जाता है वो ज़्यादा घातक है दोस्तों, कि आप अपनी राजनीति के चक्कर में गलत गलत खबर लोगों तक पहुंचा देते हैं। अरे भाई, आप दोनों अपनी राजनीति कीजिए, इसमें जनता को, लोगों को मत डराइए। कल मैंने ही ऐसी खबर पढ़ी थी दोस्तों दैनिक भास्कर पे ही, जहाँ पर यह दावा किया जा रहा था कि बिहारियों के साथ इतना खौफनाक वारदात हुआ है, कैसे उनको जो है फांसी पर लटका दिया गया हिंदी हिंदी बोलने की वजह से। तो ये सब चीज़ें जो है दोस्तों सुनकर के आदमी को डर लगने लग जाता है, भय लगने लग जाता है। और जिनके अपने रह रहे होंगे वहाँ पर वो किस तरीके से डर गए होंगे, ये सोचने वाली बात है। जब मैं डर गई हूँ, हालांकि मेरा वहाँ पे कोई नहीं रह रहा है, लेकिन मुझे चिंता हो, होने लगी कि क्या हो गया भाई, इस तरीके से कोई कैसे किसी की जान ले सकता है। तो ऐसे लोगों को डरा दिया जाता है, और लेकिन फेक फर्जी खबर जब निकलती है तो लोगों को ये नहीं बताया जाता है हेडलाइन के ज़रिए कि भाई ये गलत खबर थी, ऐसी कोई वारदात नहीं हुई, ऐसी कोई घटना नहीं हुई है, वहाँ के पुलिस ने बात की, वहाँ की सरकार ने बात की है। लेकिन कहते हैं ना, राजनीति में ये सब शाम दाम दंड भेद सारी चीज़ें खेल दी जाती है, सिर्फ लोगों का बिना परवाह किए अपनी राजनीति चमकाने के लिए। दोस्तों इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।